आज पूरा देश सूखे की चपेट से जूज रहा है लेकिन महाराश्ट्र का लातूर शहर सबसे ज्यादा सूखे की मार से बेहाल है जहां भी नजर दोड़ाएं वहां सिर्फ पानी की किलत, सूखापन और फसलों की बरबादी का ही मनजर दिखाई देता है ऐसे में महाराश्ट सरकार की ग्रामीन, विकास और जल संरक्षन मन्तरी पंकजा मुंडे हालातों का जायजा लीने लातूर पहुची तो उन्हें सबसे पहले सैलफी लेना यादाया पंकजा मुंडे लातूर के केसाई गाउं में मंजरा नदी पर खुदाई के काम का जायजा लेने पहुची थी काम के दौरान पंकजा ने अफसरों और सूखे की मार छेल रहे किसानों के साथ सेलफी खिचवाई पंकजा द्वारा ट्विटर पर सेलफी फोटोस शेयर होते ही बवाल मज गया पंकजा के सेलफी मुँँपर कॉंग्रेस ने निशाना साधते हुए इसे बीजेबी नेताओं की असमवेदन शीलता करार दी है तो वही सत्तापक्ष के साजेधार शिफसेरा ने इसे दुर्भागे पून बताया है हाला कि पंकजा ने अपने सफाई में कहा है कि मैंने सोशल मीडिया पर फोटोस शेयर की ताकि लोगों को पता चले कि राहत के लिए एड्मिनिस्ट्रेशन क्या कर रहा है वैसे कुछ दिनों पहले ही लातूर में सूखे की गंभीरता को देखते हुए सरकार ने विशेश ट्रेन के जरीए पानी पहुँचाया था